गणतंत्र दिवस भारत का एक राश्ट्रिय पर्म जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है इसी दिन सब 1950 को भारत सरकार अधीनियम एक्ट 1935 को हटा कर भारत का सम्विधान लागू किया गया था एक स्वतंत्र गंड राज बनने और देश में कानून का राज स्थापीत करने के लिए सम्विधान को 26 जनवरी 1950 को इसे एक लोगत्रिक सरकार प्रणाली के साथ लागू किया गया था 26 जनवरी को इसलिए चुना गया था च्योंकि 1930 में इसी दिन भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेश ने भारत को पूर्ण सोराज घोशित किया था सन 1929 के दिसंबर में लाहोर में भारतिय राष्ट्रे कॉंग्रेश का अधिवेशन पंडित जवालान नहरू की अधिक्षता में हुआ जिसमें प्रस्ताव पारिद कर इस बात की घोशड़ा की गई कि यदि अंग्रेश सरकार 26 जनवरी 1930 तक भारत को स्वायतो पनेश यानि डोमीनियन का पद नहीं प्रदान करेगी तो भारत अपने को पूर्णतह स्वलतंत्र घोशित कर देगा 26 जनवरी 1930 तक जब अंग्रेश सरकार ने कुछ नहीं किया तब कांग्रेश ने उस दिन भारत को पूर्णतनत्र के निश्चे की घोशना की और अपना सक्रिया अंदोलन आरंब किया उस दिन 1947 में स्वतंतरता प्राप्त होने तक 26 जनवरी गंतंतर दिवस के रूप में मनाया जाता रहा इसके पश्चात स्वतंतरता प्राप्ती के वास्तविक दिन 15 अगस्त को भारत के स्वतंतरता दिवस के रूप में स्विकार किया गया भारत के आजाद होने के बाद सम्विधान सभा की घोषणा हुई और इसने अपना कारे 9 दिसंबर 1947 से आरम कर दिया सम्विधान सभा के सदस्य भारत के राज्यों की सभाव के निर्वाचित सदस्यों के द्वारत चुने गए थे सम्विधान सम्विधान लिखना या निर्मान करना था प्रारूप समीती के अध्यक्ष विधी वेता डॉक्टर भीमरा अंबेटकर थे प्रारूप समीती ने और उसमें विशेश रूक्ष डॉक्टर अंबेटकर जी ने दो वर्ष 11 माह 18 दिमों में भारती सम्विधान का निर्मान किया और सम्विधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजिंदर प्रशाद को 26 नमबर 1949 को भारत का सम्विधान सपूर्द किया सम्विधान सभा ने सम्विधान निर्मान के समय कुल 114 दिन बैठक की इसकी बैठक में प्रैस और जनता बेभाग लेती थे अनेक सुधारों और बदलावों के बाद सभा के 308 सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को सम्विधान की दो हस्त लिखित कौपियों पर हक्ष्ताक्षर किये इसके दो दिन बाद सम्विधान 26 जनवरी को यह हैं देश भर में लागू हो गया 26 जनवरी का महत्व बनाय रखने के लिए इसी दिन सम्विधान निर्मात्री सभा यानि कंस्टिटेशनल अस्टेम्बली द्वारा सविक्रीत सम्विधान में भारत के गंटंत्र स्वरूप को मानेता प्रदान की जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाय जाता है झाल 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 झाल